सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल डिजिटल Topic को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए, जिससे हमारे चैनल पे आने वाली नई नई वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल डिजिटल Topic में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने voter id card में अपना mobile number register kaise karenge, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। और फ्रेंड्स, यदि चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको इसी तरह की और भी वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अब आपको सिंपली अपने मोबाइल के मेन ब्राउज़र में आ जाना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं गूगल क्रोम में आ चुका हूँ। यदि आपके पास कोई और ब्राउज़र है तो आप उसमें भी आ जाएंगे, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और अब आपको गूगल सर्च बार में टाइप करना है NVSP, और जब आप इतना टाइप कर देंगे तो आपको सिंपली सर्च पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। अब आपको सबसे ऊपर ही एक वेबसाइट दिख जाएगी जिसका नाम है W W W dot N V S P dot in, जो कि voter id card की एक ऑफिशियल वेबसाइट है। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं वेबसाइट के अंदर आ चुका हूँ। जब आप इस वेबसाइट के अंदर आ जाएंगे तो आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। और फिर जब आप नीचे स्क्रॉल करके आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक बटन मिल जाएगा लॉगिन एंड रजिस्ट्रेशन, आपको इस बटन पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरे सामने नेक्स्ट पेज लोड हो चुका है। फ्रेंड्स, पहले आपको यहाँ पे अपने अकाउंट को लॉगिन करना होगा, तभी आप इस वेबसाइट पे कोई भी काम कर पाएंगे। और यदि अभी तक आपका कोई भी इस वेबसाइट पे अकाउंट नहीं है तो आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और आपको नीचे एक बटन मिल जाएगा ग्रीन कलर में, जैसे कि यहाँ पे लिखा है do not have account register as a new. और फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे अभी आगे कटा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरे सामने फॉर्म खुलकर आ चुका है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपने पहले mobile number वेरीफाई करवाना है। और फिर जब आपका यहाँ पे mobile number वेरीफाई हो जाएगा फिर आपको यहाँ पे डिटेल फिल करनी होगी, जिससे आपका एक न्यू अकाउंट क्रिएट हो जाएगा इस वेबसाइट पर। लेकिन फ्रेंड्स, यदि आपसे इस वेबसाइट पर न्यू अकाउंट क्रिएट नहीं हो पा रहा है तो इसके ऊपर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूँ। वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप जहाँ से चाहें वहाँ से देख सकते हैं और इस वेबसाइट पे एक न्यू अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। और फिर आपने इस वेबसाइट पे जो अभी न्यू अकाउंट बनाया है वो आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आपको सिंपली सबसे ऊपर अपनी mobile number या ईमेल आईडी को डालना है। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है पासवर्ड का, जो अभी आपने इस आईडी का पासवर्ड बनाया है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपना mobile number और पासवर्ड दोनों को ही फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है कैप्चा कोड का। फ्रेंड, जो लेटर यहाँ पे कैपिटल में है वो आप नीचे कैपिटल में फिल करेंगे और जो लेटर स्मॉल में है वो आप नीचे स्मॉल में फिल कर देंगे। और यदि आपको ये कैप्चा कोड समझ में नहीं आ रहा है या फिर कह लो आपका नेट स्लो है और आपके सामने कैप्चा कोड शो नहीं हो रहा है तो आपको साइड में बटन मिल जाता है रिलोड का, जैसे कि मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपके सामने न्यू कैप्चा कोड शो हो जाएगा। तो अब जैसे कि मैं कैप्चा कोड नीचे फिल कर देता हूँ और जब आप नीचे कैप्चा कोड फिल कर देंगे इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाएगा फिर लॉगिन का, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है और मेरे अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। फ्रेंड, जब आप इस वेबसाइट में अपने अकाउंट को लॉगिन कर लेंगे तो आपके सामने बहुत सारी सर्विस खुल के आ जाएंगी। और अब आपको यहाँ पे तीसरा बटन मिल जाता है, जैसे कि मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ, करेक्शन इन पर्सनल डिटेल, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और जब आपका नेक्स्ट पेज लोड हो जाएगा तो यहाँ पे आपको करेक्शन के लिए पूछा जाएगा। फ्रेंड्स, यदि आप अपने खुद के voter id card में mobile number link करना चाहते हैं तो आप सेल्फ के ऑप्शन को क्लिक करेंगे।
और यदि आप अपनी फैमिली के किसी भी voter id card में mobile number register करना चाहते हैं तो आप फैमिली का ऑप्शन चुनेंगे। और जब आप अपना फैमिली ऑप्शन यहाँ पे चुन लेंगे तो इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है फिर एंटर इपिक नंबर। फ्रेंड्स, आपके जो पहचान पत्र का इपिक नंबर होता है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ, ये आपका इपिक नंबर होता है जो आप यहाँ पे फिल कर देंगे। लेकिन क्योंकि मैं यहाँ पे खुद के voter id card में mobile number register करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे सेल्फ का ऑप्शन चुन लेता हूँ। और इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाएगा फिर नेक्स्ट का, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। अब आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको यहाँ पे जैसे कि पहला ऑप्शन मिल जाता है राज्य का, और जैसे कि मेरा ऑलरेडी यहाँ पे सिलेक्ट है उत्तर प्रदेश, लेकिन फ्रेंड्स यदि आपका राज्य यहाँ पे सिलेक्ट नहीं है तो आपको यहाँ पे अपना राज्य सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है नीचे जिले का। फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो मेरे यहाँ पे जिला सिलेक्ट नहीं है तो मैं यहाँ पे अपने जिले को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपना जिला सिलेक्ट कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है विधानसभा का, आप सिंपली सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे और अब आप इस लिस्ट में से अपनी विधानसभा को चुन लेंगे। और जब आप ये तीनों ऑप्शन फिल कर देंगे इसके बाद आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। और जब आप स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको पहले अपना नाम देखने को मिल जाता है। फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नाम यहाँ पे इंग्लिश में तो लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन यहाँ पे हिंदी में नाम मेरा लिखा हुआ नहीं आ रहा है। हिंदी में आपको अपना नाम लिखने के लिए पहले आपको अपने ऊपर के नाम में जो कि इंग्लिश में लिखा है वहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। और जब आप ऊपर इंग्लिश वाले नाम को क्लिक कर देंगे, जैसे कि आप देख सकते हो मैं क्लिक कर चुका हूँ, इसके बाद आपको नीचे एक ब्लैंक बॉक्स दिया जाता है जहाँ पे आपको अपना नाम हिंदी में फिल करना होता है। तो अब आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो जो मेरा ऊपर नाम इंग्लिश में लिखा हुआ है वो ऑटोमेटिकली हिंदी में लिख कर आ चुका है। यही काम आपको अपने सरनेम के लिए करना है। तो जैसे कि सिंपली मैं एक बार बैक प्रेस कर देता हूँ। और अब जैसे कि आप देख सकते हो नीचे उपनाम में मेरा कुमार लिखा हुआ है जो कि मेरा सरनेम है। पहले मैं इंग्लिश वाले नाम पर क्लिक करूँगा। अब जो मुझे नीचे एक ब्लैंक बॉक्स दिखता है जहाँ पे मुझे हिंदी में नाम फिल करना है, अब मैं वहाँ पे क्लिक कर दूंगा। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा जो सरनेम है वो भी मेरा हिंदी में लिख कर आ चुका है। और जब आपका सरनेम यहाँ पे हिंदी में टाइप हो जाएगा फिर आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है। और जब आप नीचे स्क्रॉल करके आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है करेक्शन का। फ्रेंड्स आप यहाँ पे जिस भी डिटेल में अपने करेक्शन करना चाहते हैं वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। और यदि आप सिर्फ अपने voter id card में mobile number को register करना चाहते हैं तो आपको सबसे लास्ट वाला ऑप्शन चुन लेना है अन्य का, जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। अब इसके बाद आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है, क्योंकि फ्रेंड्स हमने करेक्शन के लिए ऊपर कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट नहीं किया है, इसलिए ये सभी ऑप्शन बंद है। और जब आप स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है जेंडर का। आप सिंपली सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे और अब आप यहाँ से अपना जेंडर चुन लेंगे। तो जैसे कि मैं यहाँ पे मेल को चुन लेता हूँ। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है ईमेल आईडी और mobile number का। फ्रेंड्स आप यहाँ पे जो भी ईमेल आईडी और mobile number register करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे फिल कर देने हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे दोनों को फिल कर देता हूँ। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और mobile number दोनों को ही फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल जाता है स्थान का। यहाँ पे आप जिस भी स्थान से है वो आप यहाँ पे फिल कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अपना स्थान को फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है कैप्चा कोड का। जो ऊपर कैप्चा कोड दिया गया है आपको सिंपली नीचे फिल कर देना है। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मैं नीचे अपना कैप्चा कोड भी फिल कर चुका हूँ। इसके बाद आपको नीचे बटन मिल जाएगा सबमिट का, आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे। और अब जैसे कि आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट पेज यहाँ पे लोड हो चुका है। और फ्रेंड्स मुझे आप देख सकते हो यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर मिल चुका है। फ्रेंड्स आपको ये रेफरेंस नंबर अपनी किसी भी नोटबुक में नोट डाउन कर लेना है और आप चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स अभी जो आपने यहाँ पे करेक्शन के लिए फॉर्म फिल किया है ये रेफरेंस नंबर आपको उसी का स्टेटस चेक करने में मदद करेगा। और फ्रेंड्स आपके voter id card में mobile number register होने में कम से कम 20 से 30 दिन का समय लगता है। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से कुछ स्टेप फॉलो करके आप अपने voter id card में mobile number register कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और फ्रेंड्स, यदि आपका न्यू अकाउंट क्रिएट नहीं हुआ है इस वेबसाइट पर और आप एक न्यू अकाउंट यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और ऊपर आई बटन में दे दिया है, आप जहाँ से चाहें वहाँ से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो? वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।